नमस्कार, आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं मुकुंद। अगर आप चाहते हैं घर बैठे Data Entry Operator का कोर्स करना तो आप वो आसानी से कर सकते हैं। अगर इस कोर्स की फ़ी की बात करें तो मार्केट में अलग अलग इंस्टीट्यूट की अलग अलग फ़ी होती है, जो कि 2000 से लेकर 3000 तक के चार्ज करते हैं बच्चों से। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि आप घर बैठे कैसे Data Entry Operator का कोर्स आप Free में कर सकते हैं और यहाँ से आप Free में Certificate भी ले सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नोटिफिकेशंस बेल को भी क्लिक कर लें ताकि हमारी कोई भी न्यू वीडियो आए तो इसकी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे। तो आइए इसके लिए चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पे।
इसके लिए आपको यहाँ पे सर्च बार में सबसे पहले टाइप करना है eskill india करके। जैसे आप इंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है eskill India e learning. हम इस पे क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ वेबसाइट का इस तरह का इंटरफेस आता है और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दी गई है, लेकिन हमें जिस चीज़ पे फोकस करना है हम उसकी बात करेंगे। तो आपको क्या करना है, यहाँ फाइंड कोर्स का ऑप्शन है, हम इसमें कोर्स फाइंड करेंगे। तो जिस हम इस पे देख रहे हैं Data Entry Operator के, तो हम टाइप करेंगे इसमें Data Entry Operator, उसके बाद हम सर्च करेंगे। यहाँ पे जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप इसको थोड़ा सा नीचे की तरफ स्लॉट करेंगे तो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा domestic Data Entry Operator Hindi, और नीचे की तरफ आपको देखने को मिल जाएगा domestic Data Entry Operator English. अगर आप इंग्लिश में चाहते हैं Certificate लेना तो आप इस पर क्लिक करेंगे, हिंदी में चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। हिंदी वाली की जो रेटिंग है वो आउट ऑफ फाइव है, मैं फाइव है, और नीचे वाली की रेटिंग अभी नहीं दी गई है, लेकिन दोनों सेम है, इससे आपको घबराना नहीं है, आपको दोनों में Certificate मिलेगा। तो हम चलिए हिंदी वाले पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम हिंदी वाले पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है और यहाँ पे देखिए इनरोल नाउ का ऑप्शन आता है। हम इस पे क्लिक करेंगे क्योंकि इसमें आपको इनरोल करना पड़ेगा। अगर आप इसमें पहले से आईडी बना रखे हैं तो आप यहाँ पे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डाल के पासवर्ड डाल के लॉगिन हो लेंगे। अगर आप इस वेबसाइट पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो इसमें साइन अप करना पड़ेगा। साइन अप करने के लिए हम नीचे यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिल जाता है sign up as a new new user, तो हम इस पे क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ फॉर्म फिल करना होगा, जैसे कि यहाँ पे first name, last name, mobile number, email ID, gender, year of birth, मतलब किस साल का आपका जन्म है वो, और यहाँ पे आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप पासवर्ड क्रिएट करेंगे। उसके बाद I accept पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इस पे फटाफट से फिल कर देते हैं। और जैसे हमने यहाँ पे मोबाइल नंबर डाला तो देखिए यहीं पे आपको वेरीफाई का ऑप्शन आता है, हम वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डालना है, वेरीफाई करना है आपको अपने नंबर को। देखिए यहाँ से कह रहा है इंटर ओटीपी, और मेरे मोबाइल पे जैसे ओटीपी आता है तो हम इसमें इंटर कर देंगे। हमारे मोबाइल पे ओटीपी आ चुका है तो चलिए हम इसे इंटर कर देते हैं।
इंटर करने के बाद यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपका जो देखिए यहाँ पे वेरीफाइड हो चुका है। उसके बाद इसी तरह से ईमेल आईडी को भी वेरीफाई करना है, तो चलिए हम ईमेल आईडी को भी वेरीफाई कर देते हैं। अब इसी तरह से हम ईमेल वेरीफाई करेंगे। तो देखिए हमने वेरीफाई पे क्लिक किया, तो अब देखिए हम ईमेल आईडी को चल के ओपन करते हैं। तो ये हमारे पास आ चुका है ईमेल आईडी पे। देखिए यहाँ पे अब हम इसको यहाँ से कॉपी करेंगे और सिंपली इस ओटीपी को हम यहाँ से कॉपी करके और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारा ये वेरीफाई हो चुका है और हमने सारे डिटेल यहाँ पे फिल कर दिए हैं। उसके बाद हम यहाँ पे एक्सेप्ट टर्म एंड कंडीशंस पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे उसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप इसको चाहें तो पूरी रीड कर सकते हैं और यहाँ लास्ट में एक्सेप्ट एंड सबमिट का ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। इसके टर्म एंड कंडीशंस को हम एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद हम हमारा जो है इसमें आईडी क्रिएट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसमें साइन अप कर लेते हैं। साइन अप करने के लिए आप यहाँ पे जो ईमेल आईडी वहाँ पे डाले थे उस ईमेल आईडी को यहाँ पे आप डालेंगे। अब मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे उसके बाद हम इसमें लॉगिन हो जाएंगे। देखिए हम यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। हमने यहाँ पे आ, कुमारी पुष्पलता के नाम से हमने इसमें लॉगिन किया है। तो देखिए यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। अब आपको इसमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए क्लिक टू सर्च, यहाँ पे आपको टाइप करना है क्या, Data entry operator, क्योंकि हम Data entry operator के Certificate के लिए हम इसमें ट्राई कर रहे हैं। हम Data entry operator के Certificate यहाँ से लेंगे, तो ये हम डालेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे। जैसे हम सर्च पे क्लिक करेंगे तो हम फिर उसी इंटरफेस पे पहुंच जाएंगे। देखिए यहाँ पे आ गया domestic data entry operator Hindi, हम इस पे अब क्लिक करेंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो फिर ये हमसे पूछेगा इनरोल नाउ, तो हम इनरोल नाउ पे जैसे क्लिक करेंगे तो अब देखिए ये हमसे पूछता कहता है कि अगर आप इसमें ओके करेंगे तो रीडायरेक्ट कर देगा आपको उस पेज पे। तो चलिए हम इसको ओके करते हैं। ओके करेंगे, उसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसको हम यहाँ से क्रॉस कर देंगे। उसके बाद अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे आपको Data entry operator का जो इसके Certificate मिलेंगे, इसके मॉडल दिए दिए गए हैं। यहाँ पे कितने मॉडल हैं देखिए, one two three four five, five model दे गए दिए गए हैं। पांचों मॉडल आपको कंप्लीट करने हैं, उसके बाद आपको यहाँ से Certificate मिलेगा। तो कैसे हम मॉडल कंप्लीट करेंगे, देखिए अगर आप चाहते हैं सबसे पहले तो हम मॉडल पे क्लिक करेंगे।
मॉड्यूल पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे दो ऑप्शंस पूछता है, प्रीव्यू का और नॉर्मल का। तो इसमें हम कुछ छेड़छाड़ नहीं करेंगे। उसके बाद हम डायरेक्ट इंटर पे क्लिक करेंगे। जैसे हम इंटर पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे मॉड्यूल चलने लगेगा, वीडियो यहाँ पे चलने लगेगा, प्ले होने लगेगा। अगर आप चाहते हैं इसको आ, पूरा वीडियो देखना तो आप देख सकते हैं। इसमें देखिए अलग अलग करके दिया गया है, आप पूरे देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं केवल Certificate से आपको मतलब है, आप इसको नहीं देखना चाहते हैं, तो सिंपली आप इसको यहाँ से क्रॉस कर देंगे। जैसे आप क्रॉस करेंगे उसके बाद आप इस पे आ जाएंगे और यहाँ पे आप क्या करेंगे, इस बॉक्स में क्लिक करेंगे, बस यहाँ पे टिक मार्क हो जाएगा। तो हमारा क्या है, फर्स्ट मॉड्यूल कंप्लीट हो चुका है। इसी तरह से हम सेकंड मॉड्यूल पे जाएंगे, क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे इंटर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे वीडियो प्ले हो जाएगा और 10 सेकेंड तक हम यहाँ पे होल्ड करेंगे। आप चाहें तो 10 सेकेंड भी होल्ड नहीं करेंगे तो भी हो जाएगा, लेकिन 10 सेकेंड होल्ड करना सही रहता है। उसके बाद हम यहाँ से क्रॉस करेंगे और उसके बाद हमारा जो है सेकेंड मॉड्यूल भी कंप्लीट हो चुका है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए हमारा सेकेंड भी हो चुका है। इसी तरह से हम थर्ड और फोर्थ और फिफ्थ भी करेंगे। तो चलिए हम फटाफट से कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने पांचों मॉडल कंप्लीट कर चुके हैं। इसमें देखिए टिक मार्क कर चुके हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे DEO हिंदी है ना, इसमें हम क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे उसके बाद सेम उसी तरह से हम इंटर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्वेश्चंस आएंगे, इसके आंसर आपको देने पड़ेंगे। इसको आंसर आप इसको रीड करें अच्छे तरह से और इसके आंसर दें। तो इसके आंसर आप आराम से देंगे। उसके बाद आपकी जो Certificate है वो ओपन हो जाएगा। आ, आपको बहुत सारे वीडियो में देखने को मिलेगा YouTube पे कि यहाँ से आप इसे मिनिमाइज करें और उसके बाद आप यहाँ से बैक जा सकते हैं और यहाँ पे इस मॉड्यूल पे क्लिक करेंगे तो नहीं क्लिक होने पे आप यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे क्लिक हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे एग्जाम देना पड़ेगा। तो चलिए हम इस पे क्लिक करते हैं और इस पे इंटर करेंगे और ये जो चीजें पूछ रहा है इसका आप यहाँ पे आपको ये एग्जाम देने पड़ेंगे। जैसे इसमें से पूछ रहा है निम्न में कौन सा कार्य एक Data Entry Operator करता है, तो इसमें आप इसको रीड कीजिए और इसमें जो आंसर है उस पर क्लिक करें और उसके बाद इसको नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पे सबमिट का मिल जाता है, आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपका उत्तर ठीक है। इस तरह से आपको चार पांच के आंसर देंगे, उसके बाद आपकी जो Certificate है वो ओपन हो जाएगा। तो चलिए हम फटाफट से चार पांच के आंसर दे देते हैं।
इस तरह से अब हमने कुछ आंसर दे दिए हैं। तो चलिए अब हम इसको मिनिमाइज करते हैं और बैक चलकर देखते हैं कि हमारा जो Certificate, यहाँ पे हमारा जो Certificate है वो ओपन हो चुका है। यहाँ पे देखिए Certificate है, हम इस पे क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे देखिए Certificate लिखा हुआ आ गया और व्यू Certificate है। तो अब हम क्या करेंगे, व्यू Certificate पे क्लिक करेंगे। जैसे व्यू Certificate पे क्लिक करेंगे हमारा जो Certificate है वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है। अब हमारा जो Certificate है डाउनलोड हो चुका है। अब डाउनलोड होने के बाद हम इसे ओपन करके देखते हैं कि हमारा Certificate कैसा दिखता है। तो चलिए हम इसे ओपन करते हैं। देखिए हमारा जो Certificate है वो बनके यहाँ पे रेडी हो चुका है। कुछ इस तरह से Certificate आपको मिलेगा। यहाँ पे लिखा हुआ है certificate of completion is hereby awarded to Kumari Pushpalata Anand for successful completing the course of domestic data entry operator Hindi. तो इस तरह से आपको मिलेगा। थोड़ा और हम नीचे की तरफ आते हैं। देखिए नीचे की तरफ यहाँ पे नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिखा हुआ है, eskill india कौशल भारत कुशल भारत का यहाँ पे है और यहाँ पे देखिए डायरेक्टर का साइन भी है। तो इस तरह से आपको एक Certificate जो है कुछ ही मिनटों में आप चाहें तो आप इस वेबसाइट का यूज करके ले सकते हैं और चाहे तो आप इससे सीख भी सकते हैं।